ये है नवी मुंबई का Kharghar node, one of the most sought after residential areas पूरे नवी मुंबई के अंदर। और एक प्लान सिटी का हिस्सा होने के नाते यहाँ पर आपको चीज़ें अलाइन नजर आएगी, चाहे रोड्स हो, यहाँ पर बना हुआ गोल्फ कोर्स या एक बहुत बड़ा पब्लिक पार्क। लेकिन अगर आप थोड़ा जूम आउट करिए तो आपको नजर आएगा कि इस पूरे के पूरे अर्बन डेवलपमेंट के अंदर एक बहुत बड़ा हिस्सा प्लॉट का एम्प्टी छोड़ दिया गया है, यहाँ पर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ। और ये ज़मीन अराउंड 345 एकर्स की है। और ये प्लॉट ऐसे ही नहीं छोड़े गए, ये छोड़े गए थे Kharghar Corporate Park बनाने के लिए, जो फ्यूचर में bkc मुंबई और cyercity gurgaon से भी ज़्यादा बेहतर, बड़ा और मॉडर्न एक ऑफिस कॉम्प्लेक्स होने वाला था। लेकिन मल्टीपल साल के डिलेस के बाद में फाइनली पिछले महीने इसे फास्ट ट्रैक पेस पर डालते हुए अप्रूव कर दिया गया है और फंडिंग भी एलोकेट कर दी गई है, जिसके बाद में अब काम शुरू होने वाला है India के one of the most sought after office districts के ऊपर। तो ये प्रोजेक्ट क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है और इस प्रोजेक्ट में एक्चुअल में होगा क्या, सारी चीज़ों के बारे में आज हम जानेंगे। थोड़ी यहाँ पर नवी मुंबई के प्लानिंग की हिस्ट्री जानना जरूरी है ये समझने के लिए कि खारघर को यहाँ पर ये काम क्यों दिया गया एग्जीक्यूट करने के लिए। तो जब नवी मुंबई बन रहा था तब ये डिसाइड किया गया था कि मुंबई के अंदर जो वर्किंग क्राउड है वो कम किया जा सके और उसे नवी मुंबई में शिफ्ट करने के लिए अलग अलग जॉब क्रिएशन सेक्टर्स बनाने की जरूरत थी। इसी को देखते हुए जब नवी मुंबई डिजाइन हुआ तब वाशी बना एक बहुत बड़ा फार्मर्स मार्केट जो यहाँ की शुरुआत थी, जिसके बाद में अलग अलग इंडस्ट्रीज बने। घनसोली बना यहाँ का इंडस्ट्रियल एरिया जहाँ पर बड़ी फैक्ट्रीज थी। इसके बाद में ऐरोली यहाँ का IT hub बना जहाँ पर आज मुंबई से ज़्यादा IT companies के बड़े वाले offices है। इसके बाद में सीबीडी बेलापुर बना यहाँ का गवर्नमेंटल एरिया, यानी जो सेंट्रल business डिस्ट्रिक्ट है वो एरिया, जहाँ पर चाहे वो रिजर्व बैंक हो, वहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग्स हो, महाराष्ट्र के अलग अलग गवर्नमेंटल डिपार्टमेंट्स के हेडक्वार्टर्स हो, वो यहाँ पर बनना शुरू हुए। और ऐसी अलग अलग चीज़ें फ्यूचर के लिए भी डिजाइन की गई है। फॉर एग्जाम्पल जो नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहा है उसके पास में एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन डिजाइन किया गया है जो स्पेसिफिकली एयरपोर्ट इन्फ्लुएंस इंडस्ट्रीज के ऊपर होगा, जबकि उल्वे के अंदर एक प्रॉपर एजुकेशनल नोड डिजाइन किया गया है। और खारघर जो यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट रेसिडेंशियल एरिया बना, इसे एलोकेट किया गया था एक कॉर्पोरेट business एनवायरनमेंट बनाने के लिए और एक कॉर्पोरेट business पार्क डेवलप करने के हिसाब से। और ये ज़मीन इसीलिए एलोकेट की गई थी कई दशकों पहले ही, जब खारघर के इनिशियल फॉर्मेशन वाले स्टेप्स को एग्जीक्यूट किया जा रहा था। लेकिन कई डिलेज के चलते और नीड न होने की वजह से ये प्लॉट ऑफ लैंड एम्प्टी ही पड़ा रहा रिजर्व होने के बावजूद। फाइनली अराउंड दशक भर पहले यहाँ पर टॉक्स फिर से शुरू हुई इस प्लान को डेवलप करने के लिए। लेकिन प्लान्स डेवलप होने के कुछ समय बाद में इशू ये आया कि जब नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट की कंफर्मेशन की बात सामने आई तो एफएसआई रिलेटेड इश्यूज यहाँ पे आने लगे, यानी कि एफएसआई को कम करना था, जिसकी वजह से यहाँ पर ज़्यादा ऊंची बिल्डिंग्स नहीं बन सकती थी और एयरपोर्ट के आसपास वाले रिस्ट्रिक्शंस भी यहाँ पर लगना शुरू हो गए, जिसके कारण यहाँ पर प्लान्स को रीड्रॉ करने की जरूरत पड़ने वाली थी और उसके बाद में ये ठंडे बस्ते में चला गया। इसके लिए फंडिंग भी एलोकेट नहीं हुई और ये काइंड ऑफ आप कह सकते हो कभी बनना शुरू हुआ ही नहीं। लेकिन अराउंड डेढ़ साल पहले navi Mumbai international airport construction ने फिर से स्पीड पकड़ी और प्रॉबेबली अगले साल के एंड तक इसका एक रनवे ऑपरेशनल हो जाएगा। इसको देखते हुए अभी इस एरिया की प्राइमनेस और बढ़ेगी, यहाँ पर रिक्वायरमेंट होगी ऑफिस स्पेस की। इन चीज़ों को देखते हुए गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि ये प्रोजेक्ट को पिछले महीने ही फास्ट ट्रैक पेस में ऐड कर दिया गया है, जिसके बाद में इसके लिए फंडिंग भी अप्रूव कर दी गई है, प्लान्स भी बना दिए गए हैं जिनको फाइनलाइज किया जाएगा। और ये था थोड़ा बैकग्राउंड कि कैसे india का one of the best corporate parks बनने वाला है। अब समझते हैं कि ये कॉर्पोरेट पार्क होगा किस तरीके का। अब जैसे मैंने कहा 345 एकर्स ऑफ लैंड पे ये ओवरऑल बनेगा। मॉडर्न सिटी कंसेप्ट को इस्तेमाल करते हुए जो ये पार्क बनने वाला है वहाँ पर पेडेस्ट्रियन फ्रेंडली एरियाज होंगे, या बेसिकली आप कहें तो साइकिलिंग, वॉकिंग, ऐसा इंफ्रा बहुत अच्छा होगा ताकि ओवरऑल पूरे के पूरे पार्क के अंदर किन्हीं भी दो जगहों के बीच में कंफर्टेबली और इजीली चलकर भी पहुंचा जा सके और हर जगह पे जाने के लिए गाड़ी की ज़रूरत ना हो। पीपल फ्रेंडली से बनाया जाएगा। पीपल फ्रेंडली का मतलब यहाँ पर यह है कि यहाँ पर अलग अलग vistas, plazas, parks, sitting areas, community places बनाए जाएंगे ताकि जो लोग हैं वो यहाँ पर अच्छे से एक एनवायरनमेंट में ही काम कर सके। ट्रीज एंड ग्रीनरी के ऊपर भी ध्यान दिया जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि ये एक बैरन लैंडस्केप हो जाए जो आप काइंड ऑफ कह सकते हो कहीं ना कहीं मुंबई का आज bkc है, जहाँ पर अगर आप पैदल चलने का डिसाइड करते हो तो वहाँ पर कोई भी चीज़ जाने के लिए डिफिकल्ट है, वो यहाँ पर नहीं किया जाएगा। इसके अलावा दूसरा जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है इस प्लान का वो है रैपिड ट्रांजिट के ऊपर फोकस। dlf cybercity की बात करें तो वहाँ पर भी रैपिड ट्रांजिट के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंटली फोकस किया गया था, चाहे वो मेट्रो हो या रोड्स, और सिमिलर चीज़ यहाँ पे होगी। वैसे अगर हम देखें तो ऑलरेडी इस एरिया में से जो जल्दी खुलने वाली नवी मुंबई मेट्रो है उसकी लाइन गुजरती है और एक स्टेशन भी मौजूद है। और फिर प्लान है कि इस लाइन से आगे जाकर रैपिड ट्रांजिट के दूसरे सिस्टम्स बनाए जाएंगे, चाहे वो आप कह सके तो बी आर टी एस बसेस भी हो सकती है, ट्राम्स भी हो सकती है। अब ये फ्यूचर में ही पता चलेगा कि कैसे ये दूसरे इंटरनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम्स बनेंगे, लेकिन कनेक्टिविटी पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन के हिसाब से बहुत अच्छी होगी। अभी तक गवर्नमेंट ने एक एक एरिया क्या काम करेगा, कौन से टाइप की इंडस्ट्रीज होगी, क्या क्या चीज़ें यहाँ पर होगी, उसके बारे में डिटेल्स तो नहीं दिए हैं, लेकिन ये बात सामने आई है कि किस तरीके से इस प्रोजेक्ट को मेजरली फंड किया जाएगा। अब ऑब्वियसली गवर्नमेंट खुद का पैसा तो डालेगी ही, लेकिन गवर्नमेंट ने एक्सपेक्ट किया है कि वो चालीस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू यहाँ से आना एक्सपेक्ट करेगी इसके बनने के बाद में, और साथ साथ बनते समय भी। अब वो कैसे, यहाँ पे जो प्लॉट्स है वो सब सिडको ओन करता है, तो गवर्नमेंट जो है प्लान्स के साथ में जो प्लॉट्स है उनको कॉर्पोरेट्स को सेल करेगी ऑक्शन प्रोसेस के थ्रू। और साथ साथ कोई अगर एडिशनल एफएसआई भी खरीदना चाहता है with in the rules airport वाले, तो फिर यहाँ पे वो भी सेल गवर्नमेंट करेगी, जिसकी वजह से प्राइवेट डेवलपर्स यहाँ पर आके पैसे लगाएंगे और बाद में ये जो प्लॉट्स है ये डायरेक्ट आउटराइट पैसे सेल नहीं होंगे, ये kind of long term leases होंगी, जिसकी वजह से गवर्नमेंट को कंटिन्यूस इनकम भी मिलता रहेगा, जिसकी वजह से ये एक काफ़ी सेल्फ सस्टेनिंग डेवलपमेंट होगा। ऐसा नहीं होगा कि गवर्नमेंट ही जाके सब कुछ बना रही है। गवर्नमेंट यहाँ पे आप कह सकते हो एक सुपरवाइजरी प्लानर का रोल प्ले करेगी, जबकि प्राइवेट डेवलपमेंट ही ज़्यादातर होगा। और क्योंकि ये एक बहुत ही ज़्यादा हाई डिमांड एरिया है तो यहाँ पर प्राइवेट डेवलपर्स की भी कमी हमें देखने में नहीं मिलेगी। करंटली जो डिज़ाइन देख रहे हैं उसके लिए कई आर्किटेक्चरल फर्म्स को कंसल्ट किया गया था और ये डिज़ाइन बनाया गया है एडिफाइस के द्वारा। और जिस हिसाब से चीज़ें बढ़ रही है, जैसे मैंने कहा पिछले महीने फास्ट ट्रैक पे इस प्रोजेक्ट को डालना, फंडिंग का अप्रूव होना, चीज़ों का ठीक है आगे बढ़ना और एयरपोर्ट के कंस्ट्रक्शन स्पीड, सब चीज़ों को देखते हुए प्रॉबेबली इस साल में ही हमें पहले प्लॉट्स पे कंस्ट्रक्शन होता हुआ नजर आ सकता है इस एरिया के अंदर और ये बन जाएगा india का one of the best corporate spaces. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको सही लगी होगी। आपके पास अगर और डिटेल्स इसके बारे में तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। बाकी वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक करना, सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को, और मिलेंगे अगले वीडियो में।